Hi everyone, let's crack UPSC CSE Hindi में आप सभी का भरपूर स्वागत। आज हम लेकर आए हैं बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक जिसका नाम है dopamine. आप में से कई विद्यार्थियों ने कमेंट्स किए थे और कहा था कि सर dopamine पर भी एक क्लास हो जाए तो बहुत बेहतर होगा। आज उन्हीं लोगों की इच्छाओं को पूरा करते हुए इस विषय पर चर्चाएं करते हैं। सबसे पहले dopamine क्या है? तो dopamine एक रासायनिक पदार्थ है, एक प्रकार का हार्मोन है। हार्मोन जो हमारे किसी भी प्रकार के अंग को सक्रिय या निष्क्रिय करने में मदद करता है। तो dopamine एक प्रकार का हार्मोन है, एक रासायनिक पदार्थ है जो हमारे मस्तिष्क से निकलता है। इसे मोटिवेशनल हार्मोन या हैप्पी हार्मोन भी कहते हैं। इस हार्मोन के रिलीज होने पर हमें उत्साह और आनंद की अनुभूति होती है, और यदि हार्मोन रिलीज नहीं होता तो हमें किसी कार्य को करने में मन नहीं लगता, अवसाद या डिप्रेशन या फिर डिमोटिवेशन भी आ जाता है। dopamine वास्तविक रूप में किसी कार्य को करने में आपको बार-बार आकर्षित करता है। जैसे मान लीजिए कोई कार्य आप कर रहे हो, उसमें dopamine रिलीज हुआ तो आपको और मजा लगेगा कि आप उसे और करेंगे, और इस कारण से उस कार्य के बार-बार करने के कारण वो आपकी हैबिट और आदत में आ जाता है। पर dopamine वर्तमान में एक बहुत बड़ी चुनौती के रूप में खड़ा हो गया है। वर्तमान में रील्स और इंस्टाग्राम पर छोटे-छोटे शॉर्ट वीडियोस लोगों के लिए, विद्यार्थियों के लिए बहुत ही भयानक एक तरीके से मस्तिष्क में प्रदूषण उत्पन्न कर रहे हैं। मैं सामाजिक प्रदूषण की बात नहीं कर रहा हूं कि उनके विचार बदल रहे, बल्कि उनका फोकस पूरी तरह से खत्म हो जा रहा है। कारण यह है, जब हम इंस्टाग्राम या रील्स देखते हैं तो हमारे जो दिमाग में dopamine रिलीज होता है, और इस dopamine रिलीज होने के कारण हमें और मजा आता है, हम और देखते हैं और मजा आता चला जाता है। और इसका प्रभाव यह होता है कि हमारे दिमाग में dopamine की मात्रा इस इंस्टाग्राम और रील्स के समय बहुत उच्च होती है और हम बहुत आनंद की अनुभूति महसूस करते हैं। ऐसी आनंद की अनुभूति या तो किसी नशीले दवाओं में होती है, या फिर सेक्स के दौरान होती है, या फिर किसी प्रकार के, मैं कहूंगा कि आ, जिसको कहते हैं लोग हॉबी बहुत थी और उसकी जिंदगी की ख्वाहिश थी, उस समय जैसे आनंद की अनुभूति होती है, उस टाइप की ये बात रहती है।
अब आप कहेंगे सर इसमें दिक्कत क्या है? इसमें दिक्कत क्या है समझिएगा। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि आपको कोई कार्य को करने के लिए पहले मात्र एक ग्राम dopamine लगता था और उससे आपके अंदर उत्साह आ जाता था, आप मोटिवेट हो जाते थे। लेकिन अब इस रील्स और जो शॉर्ट वीडियोस के कारण आपके दिमाग में dopamine की मात्रा ज्यादा रहती है, तो अब आप उसको छोड़कर जब कोई दूसरा काम करने जाएंगे, किताब पढ़ेंगे, मान के चलिएगा कि माता-पिता के साथ बैठे हैं या फिर कोई और भी कार्य कर रहे हैं, जैसे कि हम कहेंगे मार्केट जाने से लेकर कई और प्रकार की चीजें, इसमें आपको उतना मन इसलिए नहीं लगेगा क्योंकि उतना dopamine रिलीज नहीं होगा जिससे उत्साह बढ़ जाता, आपको आनंद आता और इस कार्यों को करने में आपका ध्यान भटक जाएगा, खत्म हो जाएगा। परिणाम स्वरूप आपकी पढ़ाई खत्म हो जाएगी, आपका फोकस खत्म हो जाएगा, आप में चिड़चिड़ापन आ जाएगा और आप एक प्रकार से मानसिक विकृति से ग्रसित हो जाएंगे। वैज्ञानिकों ने एक प्रयोग किया था जिसमें वो क्या करते थे, एक पिंजरे के अंदर चूहे को बंद कर दिया और उस पिंजरे के अंदर एक बटन रख दिया जिसकी, जिसके बजने पर घंटी आवाज, घंटी जैसा आवाज आता था। जैसी वो बटन दबाता, चूहे को इंजेक्शन से उसके दिमाग में dopamine चूहे के अंदर डाल देते। अब देखना इस चूहे ने क्या हरकतें करना शुरू की। जब पहली बार उसने दो तीन घंटे के बाद बटन दबाया गलती से, तो वैज्ञानिकों ने उसे dopamine का इंजेक्शन दिया। अब उसको उत्साह और आनंद आने लगा उस पूरे घटनाक्रम। अब वह जो पहले दो तीन घंटे लगाता था, अब वह हर दस मिनट में बटन दबाने लगा और dopamine दिया गया। अब यहां तक कि उसने हर एक एक सेकंड में बटन दबाना शुरू कर दिया। इस dopamine का प्रभाव यह रहा। लेकिन अब उसे बटन दबाने के अलावा दूसरे किसी काम में कोई मोह ही नहीं है। वो भूखा पड़ा हुआ था, मतलब उसने तीन दिन से खाना नहीं खाया था, पिंजरे के अंदर पर्याप्त भोजन था, लेकिन उस dopamine की मात्रा और उसको प्राप्त करने के लिए उसने सब कुछ त्याग दिया और उस चूहे की खाली पेट रहने के कारण मृत्यु हुई। मैं ये कहना चाह रहा हूं कि अगर इस प्रकार की जो एक्टिविटीज है, जो वर्तमान में हम सोशल मीडिया में कई बार देखते हैं, और इसको अगर हम अपनी आदत बना देंगे तो हमारे ब्रेन में भी dopamine की मात्रा इतनी ज्यादा हो जाएगी कि हम किसी दूसरे कार्य को कभी कर ही नहीं पाएंगे।
जो खास करके विद्यार्थी तैयारी करते हैं उनसे मैं बार-बार कहता हूं कि वह इंस्टाग्राम और रील से दूर रहे। वो कहेंगे सर हम आपकी वीडियो देखते हैं, रील्स देखते हैं। वीडियो देखिए, तीन घंटे का वीडियो में भी आपका फोकस होता है, कहानी चलती है, बीच में थोड़ा सा इंजॉय होता है। लेकिन रील्स 30-30 सेकंड, 12-12 सेकंड की, 15-15 सेकंड की होती है, जो कंटिन्यूअसली dopamine को रिलीज करके आपके dopamine की भूख बढ़ा देती है और बाकी किसी कार्य में फिर उतना dopamine रिलीज नहीं हो पाता। अब बड़ा सवाल है कि सर इसको बढ़ाए कैसे, dopamine को बढ़ाने के तरीके क्या है? सबसे पहले तो dopamine या सीरोटोनिन एक और हार्मोन कहा जाता है। अगर आप एक अच्छी नींद ले रहे हैं सात घंटे की, साढ़े छह घंटे की, तो dopamine बेहतर रिलीज हो जाता है। अगर आप सुबह के समय कसरत करिए, हेवी कसरत, अगर आपको आदत बढ़ गई है तो आपको अपने dopamine को नियंत्रित करने के लिए, ताकि वो जो dopamine उधर था उसको कम करके नॉर्मल लेवल पर लाए, ताकि आप जब किताब पढ़े तो भी आपका dopamine रिलीज होकर आपको आनंद की अनुभूति हो। इसके लिए आप कसरत करिए, जितना ज्यादा वॉकिंग करेंगे, मॉर्निंग में रनिंग करेंगे, जितना हेवी वर्क होगा, दिमाग में dopamine की मात्रा नियंत्रित होती चली जाएगी और फिर एक टाइम के बाद आपको किताब पढ़ने में जो छोटा सा dopamine रिलीज हो रहा है वो भी काम कर जाएगा आपके मोटिवेशन और उत्साह के लिए। भोजन की आदतों में कुछ कच्चे फल खाने की आदत डालिए। जितने आप कच्चे फ्रूट्स खा सकते हैं, सब्जियां मतलब वेजिटेबल्स जितने कच्चे खा सकते हैं, उतना उसका बेनिफिट देखा जाता है। Dopamine को ध्यान के माध्यम से भी जितना आप एक घंटा बैठ सकते हैं, मैं बस इतनी रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप ध्यान नहीं कर सकते हैं एटलीस्ट दिन में दो से तीन घंटे मोबाइल से दूर रहिए और आप अपने दूसरे कामों को करते चलिए, आपके dopamine को आप बेहतर तरीके से कंट्रोल कर पाएंगे। Dopamine बहुत अच्छा हार्मोन है, हैप्पीनेस बढ़ाता है, उत्साह बढ़ाता है, लेकिन अगर हमने इसको बहुत बड़ी मात्रा में बढ़ा दिया तो यही हमारे लिए सबसे बड़ा अभिशाप बन जाता है। Dopamine के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है आप अपने कंसंट्रेशन को बेहतर करने के लिए छोटी-छोटी जो शॉर्ट वीडियोस है, रील्स हैं, महीने में एक हाथ देखी तो बात समझ में आती है, इसके आदी मत बन जाइए, अन्यथा वो चूहे की कहानी याद रखना, परिणाम इतने भयानक भी हो सकते हैं। तो ये था आज का टॉपिक, dopamine मोटिवेशनल हार्मोन या हैप्पी हार्मोन। आपको इस टॉपिक से कितनी नई चीजें पता चली कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं और आप अपने।